यहाँ पे आपको दो चीज़ों पे गौर करना है। पहला हमारा आईआर कट यहाँ पे लगा है, दूसरा यहाँ पे IR Led लगी है। ये दोनों चीज़ें आप यहाँ पे गौर करेंगे और आप देखेंगे कि जैसे ही मैं यहाँ पे जो एलडीआर है, एलडीआर को इस तरीके से ढकता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे कि एलईडीज़ ग्लो कर रही हैं और वहाँ पे एक कट से आवाज़ आई जो कि हमारा IR Cut Filter जो है वो अपनी पोजीशन बदलता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस समय इस पोजीशन में है और आईआर कट पोजीशन इसको बोलते हैं। अब इसके बाद जैसे ही हम यहाँ पे जो लाइट सेंसर है, एलडीआर है, इसको हम ढकते हैं तो यहाँ पे एलईडीज़ ग्लो करने लगती हैं, साथ ही वहाँ पे आईआर कट सेंसर जो है वो अपनी पोजीशन बदल लेता है। तो ये इस समय नाइट विजन में है और डे विजन में जब हमारा कैमरा होता है तो यहाँ पे ये जो फिल्टर आप देख पा रहे हैं रेड कलर का फिल्टर, ये रेड कलर का फिल्टर एक्टिव रहता है। तो यहाँ पे डे टाइम में यूवी और आईआर जो ये फिल्टर है इसमें दोनों ही टाइप के जो रेडिएशन है वो फिल्टर होते हैं और ये डे टाइम में काम करता है। नाइट टाइम में केवल आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो सेकंड फिल्टर है वो एक्टिव होता है मेन कैमरा सेंसर के ऊपर, और यहाँ पे एलईडीज जो है ये हमारी ग्लो करने लगती हैं, इंफ्रारेड एलईडीज ग्लो करती हुई हमें दिख रही हैं। और ये इंफ्रारेड एलईडीज जो है ये ऑब्जेक्ट पे जाती हैं, जो CCTV camera के सामने जो भी ऑब्जेक्ट होता है उस पे जाती है और वहाँ से जो रेडिएशन है वो रिफ्लेक्ट होके हमारे कैमरा के सेंसर पे पड़ता है, जिससे कि हमें जो ऑब्जेक्ट है वो दिखाई देते हैं नाइट के टाइम पे, जबकि वहाँ पे जो विजिबल लाइट है वो नहीं होती है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये आईआर कट सेंसर फिर से कट हुआ, तो ये डे टाइम का कट है और नाइट टाइम में एलडीआर पे लाइट पड़नी बंद हो जाती है। ऐसी स्थिति में हमारी जो आईआर एलईडीज़ हैं ये ग्लो करने लगती हैं और इनसे जो इमिशन है उसके द्वारा हमें नाइट विजन में ऑब्जेक्ट्स दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ें हमने जानी। अब मैं आपको जो कई तरह के IR LEDs के जो सर्किट बोर्ड हैं जो कि हमारे CCTV camera के ऊपर लगते हैं उनको मैं दिखाने वाला हूँ, उनके विषय में थोड़ी सी आपको जानकारी दूंगा और उनको थोड़ा सा हम टेस्ट भी करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, जीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये जो एलईडी पैनल्स हैं ये हमारे CCTV camera के ऊपर इंस्टॉल होते हैं। जो CCTV camera नाइट और डे दोनों तरह के विजन जो है हमको देते हैं, उस तरह के कैमरा में नाइट विजन जो है उसके लिए ये अलग से इंफ्रारेड एलईडी का पैनल जो है ये लगा होता है, जो कि हमारे CCTV camera के सामने जो ऑब्जेक्ट है वहाँ पे ये इंफ्रारेड लाइट जो है इमिट करके और वहाँ से रिफ्लेक्ट होके जो लाइट हमारे कैमरा के सेंसर पे पड़ती है, जिससे कि हमारे कैमरा द्वारा जो ऑब्जेक्ट है वो हमें दिखाई देता है। तो यहाँ पे इस तरह के पैनल्स होते हैं। इनमें है क्या, इनमें एक सिंपल सर्किट बोर्ड है, आप बैक साइड में देख पाएंगे। यहाँ पे कुछ कंपोनेंट्स लगे हुए हैं और इन कंपोनेंट्स का काम क्या है। पहला काम कि यहाँ पे एक एलडीआर लगा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एक एलडीआर है। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे इसको ऐसा लग रहा होगा कि ये एलडीआर कुछ अलग तरह का है, इसमें ग्रीन तरह का हमको दिख रहा है। तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ आपको। यहाँ पे एक हमारे पास और ये सीसीटीवी का आईआर पैनल है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अंदर ये एलडीआर ही लगा है, ऊपर से रबर ट्यूब है और इसके ऊपर ये आईआर फिल्टर लगा हुआ है। ये आप देख पा रहे हैं ये आईआर फिल्टर है। ये फिल्टर इस पे लगाया जाता है क्योंकि जो इसकी एलईडीज़ हैं उनसे इंफ्रारेड लाइट जो है एमिट होती है वो इसमें ना जाए, इसलिए यहाँ पे आईआर फिल्टर जो है इसके ऊपर एलडीआर के ऊपर लगा हुआ है। तो कुछ इस तरीके का है। यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एलडीआर लगा है। एलडीआर का काम क्या हो गया, इस सर्किट बोर्ड में एलडीआर का काम ये है कि जैसे ही दिन का समय खत्म होगा और अंधेरा होगा, ऐसी स्थिति में एलडीआर जो है वो सेंस करेगा और इसमें लगी जो इंफ्रारेड एलईडीज़ हैं इनमें सप्लाई जो है वो एक्टिव कर देगा। तो यहाँ पे इंफ्रारेड एलईडीज़ हमारी जो है ग्लो होने लगेंगी, जिससे कि इंफ्रारेड एलईडीज़ द्वारा हमें इंफ्रारेड लाइट जो है वो मिलने लगती है। तो यहाँ पे इसका पहला काम तो ये हो गया इस पैनल का। दूसरा काम क्या है कि यही पैनल हमारे, जैसा कि मैंने आपको पहले दिखाया था कि CCTV camera जो है इसमें एक एक आईआर कट सेंसर भी लगा होता है, उसको कट करने के लिए भी यही पैनल जो है सिग्नल देता है। जैसे ही शाम को रोशनी कम होगी, ऐसी स्थिति में ये जो है आईआर कट को भी सिग्नल पहुंचाएगा, जिससे आईआर कट जो है वो एक्टिव होगा। तो यहाँ पे इसके दो काम हो गए। ये विभिन्न तरह के आते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। एक ये भी है, इसमें आप देखेंगे बहुत सारी I R L E Ds जो हैं लगी हुई हैं, जो कि कम पावर की हैं। यहाँ पे आप देखेंगे इसमें केवल तीन I R L E Ds लगी हैं, लेकिन ये हाई पावर की हैं, ये उससे ज़्यादा पावरफुल हैं। तो यहाँ पे तीन की ही ज़रूरत हमें पड़ेगी। इसमें सर्किट बोर्ड जो है आप देख पा रहे हैं सारा यहीं पे आपको माउंट मिलेगा इसकी पीसीबी में, और इसकी पीसीबी जो है मेटल कोर है। यहाँ पे ये पीसीबी जो थी ये हमारी नॉर्मल पीसीबी थी, glass PCB, glass fibre PCB, लेकिन ये मेटल कोर पीसीबी है। तो यहाँ पे इसमें जो कंपोनेंट थे वो बैक साइड में इंटीग्रेटेड थे, लेकिन इसमें सारे कंपोनेंट इसी साइड पे इंटीग्रेटेड हैं और ये मेटल कोर पीसीबी है। और इसमें तीन ही एलईडीज जो है इंफ्रारेड एलईडीज लगी हुई हैं, जिनकी पावर हमारी नॉर्मल एलईडी से ज़्यादा है। यहाँ पे ये एलडीआर सेंसर है। यहाँ पे आप देखेंगे इसमें बारह वोल्ट की सप्लाई जो है वो हमें ज़रूरत पड़ती है, तो यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट इनपुट का ये कनेक्टर है और ये आईआर कट जो हमारा सिग्नल है उसका यहाँ पे एक और कनेक्टर दिया गया है। तो इस तरह से ये आईआर एलईडी का जो है पैनल हो गया। इसी तरह से आप यहाँ पे देख पाएंगे ये एक और हमारे पास जो सीसीटीवी आईआर पैनल है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और इस सर्किट बोर्ड में आप देखेंगे कि केवल एक एलईडी जो है इंफ्रारेड एलईडी लगी हुई है, जो कि हाई पावर की है, उससे भी ज़्यादा पावरफुल यहाँ पे एलईडी लगी हुई है और ये भी इंफ्रारेड एलईडी है। यहाँ पे एक एलडीआर लगा है और इसका जो सर्किट है वो इस एमसीपीसीबी यानी मेटल कोर पीसीबी पे नहीं माउंट है, इसका सर्किट बिल्कुल अलग है, यहाँ पे बिल्कुल अलग दिया गया है। और ये जो है ये भी हमारे CCTV camera जो और अच्छी क्वालिटी के और अच्छी गुणवत्ता के आते हैं उनमें लगता है। तो यहाँ पे मैं इसको आपको थोड़ा सा टेस्ट करके भी दिखाऊंगा कि जैसे ही हम एलडीआर पे रोशनी जो हमारी पड़ रही है वो पड़ना बंद होती है तो हमारी जो यहाँ पे इंफ्रारेड एलईडी है ये हमारी एक्टिव हो जाती है। ये आप यहाँ पे देख पाएंगे। चलिए इसको मैं आपको दिखा देता हूँ और जिसके बाद आप इसको भी समझ पाएंगे कि ये सभी की जो वर्किंग थ्योरी है वो सेम है और मुझे ऐसा लगा कि इस विषय में आपको थोड़ा सा जानकारी देता हूँ, नई जानकारी है। और ये जो इंफ्रारेड एलईडी पैनल्स हैं ये सीसीटीवी के रिपेयरिंग में काम आते हैं। तो अगर आपको इस तरह का प्रोडक्ट जो है वो आप चाहते हैं कि रिपेयरिंग में आपके पास होना चाहिए और आपको कहीं नहीं मिल रहा है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर जो है ऑर्डर प्लेसमेंट के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने इसके सप्लाई बोर्ड में 12 वोल्ट की सप्लाई जो है दे दी है और यहाँ पे इसका एलडीआर जैसे ही हम कवर करेंगे यानी ढकेंगे, इस पे लाइट पड़ना बंद होगी। ऐसी स्थिति में इसकी जो इंफ्रारेड एलईडी है वो ग्लो करने लगेगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैं इस तरीके से इसको ढक रहा हूँ और आप इसकी इंफ्रारेड एलईडी जो है उसको जलते हुए देख पा रहे हैं। चलिए मैं लाइट बंद करके आपको थोड़ा सा ये प्रोसेस जो है वो आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पे क्लियर देख पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे ही मैंने लाइट बंद की तो इसकी एलईडी जो है वो जलना अपने आप चालू हो गई। अगर मैं ऐसे में लाइट जला देता हूँ तो इसकी एलईडी जो है जलना बंद हो जाती है। इसको थोड़ा सा और क्लियर करने के लिए मैं यहाँ पे इसको ढक के दिखाता हूँ। आप देखेंगे कि इस तरीके से इसकी जो इंफ्रारेड एलईडी है जैसे ही लाइट जो इसके एलडीआर पे पड़ना बंद होती है और इसकी इंफ्रारेड एलईडी जो है वो एक्टिव हो जाती है। यहाँ पे मैं फिर से आपको एक बार लाइट बंद करके दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे इस तरीके से इसकी जो इंफ्रारेड एलईडी है वो लाइट सेंसर एलडीआर के एक्टिव करने पे एक्टिव होती है। तो यहाँ पे सारा कुछ काम जो है हमारा एलडीआर करता है। अगर ये सर्किट किसी CCTV camera में लगा हुआ है और ये काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पे दो ही चीज़ों की कमी होगी। पहला, या तो हमारा एलडीआर खराब होगा, दूसरा या तो हमारी इंफ्रारेड एलईडी जो है, इंफ्रारेड डायोड जो है ये खराब होगा। और बहुत ही कम ऐसी कंडीशंस होंगी जिसमें कि हमारा जो मेन सप्लाई बोर्ड है ये खराब होगा। यहाँ पे यही दो पार्ट्स जो हैं ये ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.